प्रेंका चोप्रा आज किसी के महतास नहीं है वही हाली में प्रेंका की मा मधुचोप्रा ने अपनी बेटी के साथ जुड़ी कुछ ऐसी बातों के बारे में बताया जिसे सुन कर आप भी चौंग जाएंगे मधु ने बताया कि उनकी बेटी को भी बॉलिवुट में शुरवात में कई डारेक्टर्स की मांगे पूरी करने से मना कर दिया था एक मैगसिन को दिये गए इंटरव्यू में मधु जोप्रा ने एक किसा शेयर करतो है बताया कि एक प्रड्यूसर ने प्रेंगा से मुलाकात की और कहा कि जब तक मैं आपको कहानी सुना हूँ तब तक आप अपनी मा को बहार भेज़ दे लेकिन प्रेंगा ने उनसे कहा अगर कोई ऐसी कहानी है जो मेरी मा नहीं सुन सकती तो वो एक ऐसी कहानी है जिस पर में काम नहीं कर सकती ये बात सुनकर प्रेड्यूसर नराज हो गए और इस कारण प्रेंगा फोद दस बड़े प्रचेट से हाधोना पड़ा एसा ही एक दूसर किस्टा शेयर करते हुए उन्होंने बताया कि एक डिजाइनर ने कहा कि फिल्म के डारेक्टर चाहते हैं कि प्रेंका फिल्म में छोटे कबड़े पहने डारेक्टर के शब थे कैमरे के सामने किसी मिस वर्ल को लेने का क्या फायदा जब वो खुद को खुबसूरत नहीं दिखा सकती ये बात सुन प्रेंका ने उस फिल्म में काम करने से मना कर दिया इस फिल्म को एक फेमस डारेक्टर बना रहे थे और वनाराज हो गए ऐसी वज़ों से मिस वर्ल रहे चुकी प्रेंका को काई प्रोजेक्ट से हाथ होना पड़ा था बेसे आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके बताना मत भी लिएगा और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं एनिमे फियूज